गाइज फरोड आज की डेट में आप से को मालुम है कि किस तारीके से होता है। पहला तो आप से कोई की UPI रुक्वेश्ट ढला जाता है और आज की डेट में UPI रुक्वेश्ट पे टियाम एक लाग तक एफूरूबल दे दिया है। यानि कोई ब्यागति अगर आपको PTM के थुरू UPA request भेज दिया है तो आपके account को एक लाख रुपया का चूना लगवा सकता है बट आप सको इसे safe रहना है कभी भी कोई ब्यागति अगर आपको request भेजता है तो उसको आप cancel कीजिगा, accept मत कीजिगा, pay मत कीजिगा ठीक है उससे आप अपने fraud से बस सकते हैं दूसरा बता दो अगर आप कुछी company को call करते हैं जो की fraud company रहता है तो fraud company आप से पोछेगा क्या अपना credit card का number बताए या debit card का number बताए फिर मैं आपको details आपको बताता हूँ कि आपका पैसा किदर फांसा है साथ में बतादू कि जो भी application से skin record होता है वो application अगर आपको बोलेगा कोई भी customer के यह download करके आप open कीजिए मैं आपको handle करता है आपके mobile को तो कभी भी मत कीजिएगा ठीक है इसे भी आपको mobile को hike करके फिर आपके account से पैसा को withdraw कर सकता है बता दू कि मेरे cash subscriber एक हैं वो हमारे subscriber के साथ ही इस तरह एक fraud हुआ था जो कि उनके account से पुरिये 50,000 का request भेजा गया था बट हमारे subscriber थे हमारे email ID से हमसे बात कर रहे थे बराबर तो मैं उनको बताया कि कभी भी आपकोना card number, CV code कभी भी किसी को मत दीजिए अगर आप देते हैं तो आपके साथ fraud हो सकता है और आपके account से पैसा निकल सकता है तो subscriber ने हमारा बात माना और किसी के साथ जो उनका call लेक आया था fraud call उनको अपना card number तो पहले बता चुका था बट उनके number पे एक OTP आया और OTP नहीं बताया तो हमारे subscriber बच चुका है तब गाइज अगर आपके life में भी कभी भी किसी के साथ fraud call आता है बताता है कि अगर आपके bank में इतना balance आ चुका है उसको आपको ड्रो कर लीजे या PTM पे आपको offer मिला है उस offer को लूट लीजे या आपके phone पे application में अच्छा खास offer आया है उसको आपने आप सेवियं को में transfer कर लीजे तो वो सब कसा fraud होता है आपसे उसे बच के रहेगा कोई भी ब्याक्ति आज की रेट में एक रुपया किसी को देना नहीं चाहता है आप ये समझ लीजे कि सामे बबला बंद आपको 10,000 कैसे वे offer के तोर पे दे रहा है तो इतना ही समझ लीजेगा आज की रेट में कोई भी offer नहीं होता है सब आपके लूटने के चक्कर में आपको call करता है अगर आप उस call के चकर में फस्ते हैं अपना card number साथ में अपना question data अगर उनको आप किसी को बताते हैं तो फिर आपके साथ fraud होने का 110% chance रहता है या अगर सामने से बंदा call किया है अगर आप उसी time उसको आप निगलेट कर देते हैं call को receive नहीं करते हैं या call receive की अगर आपको पूछ भी रहा है कि अपना card number बताएए मैं आपको offer दे रहा हूँ तो अगर आप उस call को उधर ही cut करते हैं आप फ्रॉड साब बस सकते हैं बट अगर उस call के थूरा आप country भी बने रहे हैं जो जो आपको बोला गया अगर आप वो करते रहेंगे तो आपके साथ 100% fraud होगा और आप सब का पैसा लूट के ले जाएगा तो गयाज अगर आपके life में कभी भी इस तरह का call आता है UPI के request डालने के से लेके और पना card number details तक तो आप सब कभी भी किसी के साथ share मत कीजिएगा आपसा करता हूँ कि आप सब को ये वीडियो पसंद आया होगा जरू वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए जरू चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए